तुल्सी माला की महिमा श्यामा तुल्सी की माला धारण करने से विशेश रूप से मानसिक शांती प्राप्त होती है। तुल्सी माला में विशक्ती होती है। तुल्सी की माला पहने से बुकार जुकाम, सिर्दर, चमड़ी के रोगों में भी लाव होता है। साधारन सी दिखने वाली तुल्सी माला के लाव जानकर आप भी चौक जाएंगे। सास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि तुल्सी की माला धारन करने वाले व्यक्ति को अकार मृत्यू या कोई हानिकारक बिमारी नहीं होती। बोजन ग्रहन करते समय शरीर पर तुल्सी की माला हो तो बोजन उस व्यक्ति के गले से नीचे उतरते ही प्रसाद बन जाता है। दीमरित्यू के समय किसी के कले में तुल्सी की माला का एक मनका भी मौजूद रहता है तो वह यम की तरास नहीं पाते और उन्हें सीधे स्वर्गी मिलता है। तुल्सी की माला पहनने से बुद्ध और शुक्र ग्रह मजबूत होते हैं और साथ ही मन शान्त रहता है। जानकारी पसंद आईयो तो कमेंट्स में जैश्री नारायन जरूर लिखे और साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। जोड़ा रुद्राख्य में थोड़ा करपुर मिला दीजिये, थोड़ा चावय, थोड़ा गेहूं और हल्दिका पाउडर और अपने खेत्र के सिवलिंग सीवाले में आप चड़ा दीजिये और दो चार दाना अपने पूजन घर में जरूर रखें। नोकरी की तलास में हैं, आपको नोकरी नहीं मिल रहा है, या आप कर्ज से डूब गए हैं, यह दुरभाग्य दोस है, दुरभाग्य दोस को सोभाग्य में बदल देगा पंच मुखी रुद्राख्य, कहीं इंटर्व्य देना चाहते हैं, इंटर्व्य देने के लिए जब जाएंगे आप, उससे पहले सिविलिंग में एक किलो पंच मुखी रुद्राख्य चढ़ा दीजिये, घर में कुछ रुद्राख्य रखें, और अपने जेब में दो रुद्राख्य पंच मुखी का, य कि आप जाएंटर्व्य देने, नोकरी आपको 100% मिलेगा, जब एक्जाम देने जाते हैं, तो उनको बोलिए कि पहले रुद्राख्य चढ़ा के आईए, क्योंकि रुद्राख्य को कहा गया है, सिव जी का महाप्रसाद, तो रुद्राख्य चढ़ाईए और साथ में एक ति अन्यवाद मेरा नाम है सुनिल, अग्रवाद दस महाविद्या का तंत्र सास्त्री, अत्रिशुल ब्रह्मास्त्र विद्या छोड़ता हूं, और हर रोज हमारे मात्यम से रुद्राख्य नमक चमक चलते रहते हैं, ओडिसा राजी में, आपको रुद्राख्य नमक चमक में अपना नाम अगर सामिल करवाना हो, तो अनली वार्षप चाटी हैं झाल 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 झाल